मेरे बच्चो तुलसी के एक नहीं अनेक प्रकार होते हैं, आज मैं तुम्हें इस वीडियो में उन सब के बारे में बताऊंगा, साथ ही उनके उपाय और चमतकारी फायदे भी बताऊंगा, लेकिन बेटा इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखना तभी तु कोई फायदा नहीं होगा, फिर बाद में पच्चताओगे, इसी लिए अच्छा है कि ये वीडियो पूरा देख लो, और बेटा तुम भी मेरी तरह महादेव के सच्चे भक्त हो, तो कमेंट में हर हर महादेव लिख दो और इस वीडियो को लाइक कर दो, महादेव तुम्ह इतना ही नहीं, हर तरह के पूजा पाठ में तुलसी का इस्तिमाल किया जाता है, भगवान विश्णु के पूजन में तुलसी का इस्तिमाल अधिक होता है, आमतोर पर घर में रामा और श्यामा तुलसी अधिक मिलती है, लेकिन क्या आप जानते हैं तुलसी के कई प्रकार ह इसी कारण यह श्वेद तुलसी कहलाती है। नमबर तीन, नीबू तुलसी पौधे की पत्तियां नीबू के पेड की तरह होती हैं। इसे प्रहलदा तुलसी के नाम से भी जाना जाता है। नमबर चार, श्यामा तुलसी के पत्ते गहरे बैंगनी रंगे होते हैं। इसलिए इसे श्यामा तुलसी के नाम से जाना जाता है। कहा जाता है कि श्यामरंग की तुलसी होने के कारण ही ये भगवान कृष्ण को अतिप्रिय है। इसे कृष्ण तुलसी के नाम से भी जाना जाता है। इसके पत्ते हरे रंग के होते हैं। साथ ही यह तुलसी भगवान राम को अतिप्रियत ही, इसलिए इसे रामा तुलसी के नाम से जाना जाता है। रामा तुलसी के पत्ते मीठे होते हैं, इस तुलसी को घर में लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि इसे घर में लगाने से तरक्की होती है तुलसी के छमतकारी उपाए तुलसी की पत्तियां जब सूख जाएं तो आप उन पत्तियों को अपने नहाने के पानी में इस्तिमाल कर सकते हैं नहाने के पानी में तुलसी डालने से शरीर में नकारात्मक उर्जा का वास नहीं होता है। साथ ही अगर आप भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप की पूजा करते हैं तो उसमें आप तुलसी के सूखे पत्तों का इस्तिमाल कर सकते हैं। नमबर दो, मा लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए लाल रंग के कपड़े में तुलसी की सूखी पत्तियों को बांध कर उस स्थान पर रख दें जहां आप अपना धन रखते हैं। ऐसा करने से मा लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। व्यक्ति को आर्थिक समस्याओं से नहीं जूजना पड़ता है। व्यक्ति की आर्थिक उन्नती होती है। 3. सुबह उठकर तुलसी मा से हाथ जोड़कर माफी माग लें और फिर ग्यारह पत्ते तोड़कर उन्हें उस बरतन में रख दें जहां आप अपना आठा रखते हैं। ऐसा करने से धन लाब के योग बनते हैं। 4. नौकरी और कारोबार में तरक्की के लिए गुरुवार के दीन तुलसी के पत्तों को पीले कपड़े में बांध कर आफिस या दुकान में रख दें। ऐसे करने से कारोबार में बढ़ोतरी होगी और नौकरी में प्रमोशन के योग बनेंगे। 5. भगवान विश्नु को सबसे प्रिय है तुलसी का पत्ता। भगवान को जब भोग लगाते हैं या उन्हें जल अर्पित करते हैं तो उसमें तुलसी का एक पत्ता रखना जरूरी होता है। 6. तुलसी का पत्ता खाते रहने से किसी भी प्रकार का रोग और शोक नहीं होता। 9. वास्तु दोश को दूर करने के लिए तुलसी के पौधे को अगनी कोंड से लेकर वाईविकोंड तक के खाली स्थान में लगा सकते हैं। 10. ऐसा कहते हैं कि यदि आपके घर में कोई संकट आने वाला है तो सबसे पहले तुलसी को इसका ज्यान होगा और वह सूख जाएगी। आप उस पौधे का कितना भी ध्यान रखें। धीरे धीरे वह पौधा सूखने लगता है। अगर तुम्हें वो वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल पर वो वीडियो मिल जाएगी उसे देख लेना तुम्हें फाइदा होगा।